Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों फिर सब सभी का स्वागत है techmarine का एक नया वीडियो पे। सो फाइनली दोस्तों फायरबोल्ट के तरफ से दो नए स्मार्ट वॉच को मार्केट पे लॉन्च किया गया है। The first one is Fireboltt Dagger and the second one is Fireboltt Stardust. तो आज की वीडियो के अंदर इसी दोनों स्मार्ट वॉच के अंदर हम लोग करेंगे कंपैरिजन और देखते हैं प्राइस के हिसाब से कौन सा वाला स्मार्ट वॉच आपके लिए वैल्यू फॉर मनी बनता है। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं Fireboltt Dagger के बारे में। ये जो पर्टिकुलर स्मार्ट वॉच है राउंड डायल के साथ आता है, पूरे जो बॉडी है इस पर आप लोगों को मेटल बॉडी देखने को मिल जाता है। इवन दोस्तों ये जो स्मार्ट वॉच है ना, इस पे आप लोगों को साइड पे दो बटन देखने को मिल जाता है जिसके थ्रू आप मेनू वगैरह जो है उसको कंट्रोल कर सकते हो। अगर हम बात करते हैं Fireboltt Stardust का, तो ये आप लोगों को स्क्वायर डायल पे मिलता है। इस पे भी आपको मेटल बॉडी केस में देखने को मिल जाता है, बट यहाँ पे आपको सिर्फ एक रोटेटिंग बटन देखने को मिल जाएगा जिसके थ्रू आप इसके मेनू वगैरह को कंट्रोल कर सकते हो। अब बात करते हैं दोस्तों ये दोनों के डिस्प्ले वगैरह को लेके। तो यहाँ पे दोस्तों जो Fireboltt Dagger है जो बेसिकली राउंड डायल के साथ आता है, उस पर आप लोगों को 1.43 इंच का 320 इंटू थ्री एट्टी पिक्सल के साथ आने वाला एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। जहां पे जो स्टारडस्ट है उसके अंदर आप लोगों को 1.95 इंच का एच डी 466 इंटू 466 पिक्सल के साथ आने वाला टीएफटी स्क्वायर डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे डिस्प्ले पे आप लोगों को थोड़ा बहुत इधर उधर किया गया है। जो, जो बेसिकली डैगर है उसको आप देखते हो तो डायल इसका छोटा है, बट आपको यहाँ पे एमोलेड मिल रहा है। इसका जो पिक्सल है वो भी ठीक ठाक है। तो अगर आप डिस्प्ले के हिसाब से देखते हो तो मैं ऑब्वियसली नंबर एक दूंगा डैगर को। दूसरा जो चीज़ है, दोनों ही स्मार्ट वॉच जो है इस पे दोनों पे ही आप लोगों को ब्लूटूथ कॉलिंग देखने को मिल जाएगा। इसके साथ दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को क्विक डायल पैड देखने को मिल जाएगा, कॉल लिस्ट सेव कर सकते हो, सिंक कॉन्टैक्ट्स वगैरह जो है वो भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। इनबिल्ट गेम्स वगैरह है, उसके साथ इनबिल्ट माइक, इनबिल्ट स्पीकर भी आप लोगों को दोनों ही स्मार्ट वॉच के अंदर देखने को मिल जाता है। अब हम बात करते हैं बैटरी वगैरह को लेके। तो डैगर जो स्मार्ट वॉच है उसके अंदर आप लोगों को 400 सौ एम एच का बैटरी मिलता है एंड कंपनी क्लेम करता है आप लोगों को 15 डेज का बैटरी बैकअप मिल जाएगा। देखो दोस्तों बेसिकली स्टैंड बाई मोड पे शायद आपको मिल सकता है, बट वर्किंग मोड पे अगर आप ब्लूटूथ कॉलिंग वगैरह ज़्यादा करते हो तो एक डेढ़ मैक्सिमम दो दिन तक आपका बैटरी चल सकता है, उससे ज़्यादा आपका ये बैटरी नहीं चलने वाला है दोनों ही स्मार्ट वॉच के हिसाब से अगर मैं बात करूँ। बट हाँ दोस्तों जो स्टारडस्ट है उस पर कंपनी क्लेम कर रहा है कि पाँच दिन का बैटरी बैकअप, उस पर भी आप एक से डेढ़ दिन का मैक्सिमम पकड़ सकते हो, because ये ब्लूटूथ कॉलिंग स्मार्ट वॉच है। जब आप ब्लूटूथ कॉलिंग यूज़ करते हो तब इसका बैटरी ड्रेन जो है वो बहुत ज़्यादा होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं स्पोर्ट्स मोड को लेके। दोनों ही स्मार्ट वॉच के अंदर आप लोगों को 108 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएगा। वॉइस असिस्टेंट का सपोर्ट आप लोगों को देखने को मिल जाता है। दोनों ही स्मार्ट वॉच के अंदर आप लोगों को sleep monitoring, S P O two monitoring, heart tracking, steps counting, ये जो सारे अलग अलग हेल्थ मॉनिटरिंग फीचर्स है ये मिल जाता है। नेक्स्ट इसका आईपी रेटिंग वगैरह का, तो दोनों ही स्मार्ट वॉच जो I P sixty eight rating के साथ आता है, तो वाटर स्प्लैशेस या स्वेट या अगर डस्ट वगैरह का बात करो तो ये हल्का फुल्का जो चीज़ है इसको झेल लेगा। हाँ, हेवी रेन वगैरह, हेवी वाटरफॉल से शायद इसका थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो सकता है, तो इस पर थोड़ा बहुत ध्यान रखना।
उसके साथ दोस्तों यहाँ पे दोनों पे स्मार्ट नोटिफिकेशंस का ऑप्शन है, इनबिल्ट गेम्स, उसके साथ यहाँ पे आप लोगों को इनबिल्ट स्पीकर, माइक दोनों ही मिल जाता है। कलर्स वगैरह का अगर मैं बात करता हूँ तो जो डैगर है, जो Fireboltt Dagger स्मार्ट वॉच है, उसके अंदर आप लोगों को ग्रे, ब्लैक एंड ग्रीन ये तीन कलर ऑप्शन मिलता है। बट जो स्टारडस्ट है उस पर आप लोग ग्रे एंड ब्लैक मिलता है, बट ग्रीन की जगह आपको पिंक ऑप्शन प्रोवाइड किया जाता है। दोनों ही स्मार्ट वॉच जो देखने में काफ़ी सही है। अब प्राइस से अगर मैं बात करता हूँ तो Fireboltt Dagger जो है वो करीब साढ़े तीन हज़ार रुपये के आसपास आपको अमेजन पे मिल जाएगा, और जो Fireboltt Stardust है वो ढाई हज़ार रुपया पे आप लोगों को अमेजन पे मिल जाएगा। अब यहाँ पे बात है कि प्राइस के हिसाब से कौन सा वाला आपको लेना सही है। फर्स्ट पॉइंट अगर मैं बात करूँ, अगर आपका बजट कम है तो ऑब्वियसली आप स्टारडस्ट पे जाओ, आपको डैगर लेने का कोई ज़रूरत नहीं है। बट अगर आपको लगता है कि नहीं भाई अगर हज़ार रुपया देंगे तो मेरे को एमोलेड स्क्रीन मिल जाएगा, छोटा सा स्क्रीन हो सकता है बट उस पर आप लोगों को जो है एक राउंड डायल मिलता है, आपको दो बटन मिल जाता है, इवन दोस्तों आपको कॉलिंग वगैरह सब कुछ प्रोवाइड किया जा रहा है, उसका स्क्रीन क्वालिटी काफ़ी सही है, तो आप ऑब्वियसली डैगर को चूज़ कर सकते हो। मैं अगर बोलूँ तो दोनों ही स्मार्ट वॉच सही है, आपके प्राइस रेंज के हिसाब से आप डिसाइड करो कौन सा वाला लोगे, क्योंकि ज़्यादा अंतर तो नहीं है, बस स्क्रीन साइज पे और रेजोल्यूशन वगैरह पे थोड़ा बहुत जो आपको चेंजेस देखने को मिल जाएगा। दोनों ही कॉलिंग स्मार्ट वॉच है, दोनों ही सही है। अब आपके ऊपर है आप कितने प्राइस रेंज के ऊपर अपना नया स्मार्ट वॉच को खरीदना चाहते हो। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को पसंद है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों लोगों के साथ शेयर करना, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अच्छे से रहना, ठीक से रहना।